नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है अपनी योट्योब चनल पीएफपी में आज हम एस्टरल के बारे में चर्चा करने वाले हैं स्टॉक हमें कंटीनियूसली नीचे आता हुए नजर आता है आज भी स्टॉक में हमें 3% की गिरावट देखने को मिली है तो क्या यहाँ पर और गिरावट हो सकती है कि हमें 15-14-14 यह लेवल्स देखने को मिल सकते हैं अगर ऐसा है तो आज रीटेल इंवेस्टर में क्या करना चाहिए इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं सबसे बहले फंडामेंटल पर फोकस करते हैं प्रोड़क्ट वाइस रेवेन्यू ब्रेकप के बार में बात करें तो प्लास्टिक प्रोड़क्ट से 77.1% का रेवेन्यू आता है अधे से उसे 22.9% और आपको पता ही होगा कि आश्र भी पेंट बिजनस में भी एंटर होने वाला है तो यहाँ पर अप्रोक्सिमेटली आगे आने वाले साल से आपको 5-10% पेंट बिजनस से भी रेवेन्यू दिखाई पर सकता है नेट प्रोफिट ब्रेकप के बार में बात करें तो प्लास्टिक प्रोड़क्ट से 79.2% का नेट प्रोफिट है अधे से उसे 20.8% लोकेशन वाइस ब्रेकप के बार में बात करें इंडिया से 90.2% का रेवेन्यू आता है और रेस्ट आफ दे वर्ल से 9.8% फंडामेंटल रेशियोस के बार में बात करें तो ROE 21% है ROC 27% है अब देख पाएंगे अपने averages से ये उपर के numbers नज़राता है जो कि अच्छी बात है net profit margin 12.73% है ये FY 21 का है और यहाँ पर हमें एक अच्छा improvement नज़राता है तो overall margins अब भी आपको stable नज़राएं है लेकिन फिलाल जो raw material के prices भढ़ गए हैं इसलिए margin में तो गिरावट हमें दिखाई पड़ती है debt to equity के बार में बात करें तो 0.04 का debt to equity है तो overall यहाँ पर negligible जैसा करजा नज़राता है financial trend के बार में बात करें तो आप देख पाएंगे बहुत अच्छा financial trend है revenue profit हमें continuously बढ़ता हुआ नज़राया है share holding pattern के बार में बात करें total promoter holding है 55.73% जिसमें से कुछ भी pledge नहीं है mutual fund 37% other DIA 5% FIA almost 18% retail and other category में 14% के सिदारी है तो overall share holding pattern भी अच्छा है promoter के पास 50% से ज़्यादा की equity है और FIA, DIA, mutual fund इनका भी interest हमें अच्छा नज़राता है analyst के rating के बार में बात करें अठरा analyst ने stock को cover किया है जिसमें से सिर्फ 27% का मानना है कि stock में खरीदारी करनी चाहिए higher side पे 59% का upside है median है 28% का upside और lower side पे 19% की गिरावट है 14 इंडिर का target बताया जा रहा है peer comparison के बार में बात करें तो इस sector में market capitalization में सबसे बड़ी company है और valuation के बार में बात करें सबसे ज़्यादा महेंगा valuation दिखाई पड़ता है astral का stock 81 के peer ratio पर trade कर रहा है जबकि बाकि आप देख पाएंगे supreme industry, phenolix हो गया prince pipes हो गया यह सब आपको 30 के नीचे trade करते हुए नजर आते हैं तो बहुती ज़्यादा premium valuation है उसमें कोई डाउट नहीं है stock के chart पर हमें clear पता चलता है कि stock हमें 2500 के level से नीचे आता हुए नजर आया 2000 का level काफी समय से ऐसा support देखने को मिला था यहाँ पर एक jump लाया फिर से stock हमें नीचे आता हुए नजर आया stock ने approximately 1750 के आसपा support लिया वहाँ से एक अच्छा bounce आया 2250 तक यह resistance लेने के बाद आपको वापस गिरावट देखने को मिली और फिलाल यह low भी हमें तूटता हुआ नजर आया है उसके नीचे की closing भी दिखाई परती है फिलाल यह stock अपने सारे moving average के नीचे है 20 और 50 days के moving average ने cross over भी कर दिया है daily RSI 23 का level है weakness है उसमें कोई doubt नहीं है weekly chart के बार में बात करें तो यहाँ पर भी हमें भयंकर weakness नजर आती है अब देख पाएंगे यह जो candle से already complete हो चुकी है यह candle यह लिक complete हो चुका है तो clearly stock में आपको weakness नजर आती है weekly RSI 37 का level है यहाँ पर भी momentum नीचे के side पर है monthly chart के बार में बात करें तो आप देख पाएंगे यहाँ पर भी यह गिरावट होई एक bounce आया फिर से गिरावट देखने को मल रही है तो monthly chart पर भी आपको lower high और lower low का structure बनता हुआ नजर आता है important levels के बार में बात करें तो आप trend line देख पाएंगे इसी trend line पर stock ने support लिया था stock उपर गया था फिलार यहाँ पर support लिया फिर से तेजी देखने को मिली लेकिन अभी यह trend हमें तूटता हुआ नजर आया multiple confirmation अलड़ी हो चुके है daily chart, weekly chart सब भी यहाँ पर आपको नीचे के closing देखने को मिली है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ यह trend line तूटा है यह support भी आपको उसके साथ ही तूटता हुआ नजर आया तो clearly यह trend line तूट चुका है तो गिरावट तो हो सकती है तो कौन से level तक गिरावट देखने को मिल सकती है उसके लिए एक बार हम support draw कर लेता है approximately 1500 के आसपास का support नजर आता है resistance के बार में बात करें तो अब stock के लिए 2000 का level बहुत ही strong resistance हो चुका है उससे पहले भी of course multiple resistance देखने को मिलेंगे यह 1900 का level भी as a resistance हमें देखने को मिलने बाला है तो फिलाल यहाँ पर जो भी काम करना है इन दोनों levels को ध्यान में रख्की करना है तो short term के बार में बात करें तो जब तक यह stock अभी 1900 के उपर नहीं जाता है 2000 के उपर नहीं जाता है तब तक तो बिल्कुल bullish नहीं होना है midi term के बार में बात करें तो यहाँ पर यह जो गिरावट हो रही है अगर यह 1500 के आसपास आता है तो यह अच्छा level हो जाएगा जहाँ पर हम position initiate कर सकते हैं लेकिन अभी के लिए avoid करना है long term के बार में बात करें valuation premium में उसमें कोई doubt नहीं है लेकिन जो बाकी pipe की company है और astal में difference यह कि अधे से उसमें भी काम करता है और अधे से उसमें दूसरी कौन सी company है पिडिलाइट industry है वहाँ पर भी valuation आपको जादे नजर आता है तो जो भी अधे से उस वाली company है वहाँ पर थोड़ा बहुत आपको higher side का P.E. valuation ही दिखाई पड़ता है तो यह मान सकता है कि इसलिए यहाँ पर भी premium valuation है और paint industry में यह enter हो रहा है paint industry में भी high P.E. valuation दिया जाता है आप कोई भी paint industry का stock select कर सकता है जरूरी नहीं है कि आपको Asian paint याने की market leader कोई select करना है दूसरी companies भी आपकर आप देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको slightly उपर के P.E. ratios पर इस टॉक्स trade करते हुए नजर आएंगे तो लेकिन फिर भी valuation premium में उसमें कोई doubt नहीं है यह investor हमें risk लेना है तो आप ले सकता है अगर आपको यह comfortable नहीं लगता है तो आप avoid कर सकते हैं तो long term के लिए मेरे इसाब से 1500 का level अच्छा हो जाता है analyst में जो target बताया था 1400 का level तो 1400 भी आ सकता है जब भी आप analysis करते हैं तो एकदम हम मानने सकते हैं यह 1500 से return होई जाएगा यह कईबा stretch हो जाता है chart यहाँ पर तोड़ी और भी घिरावट हो सकती है 1400 से return हो सकता है तो 1400 से करके 1500 यह हमारे लिए as a support zone हो जाता है जहाँ पर हम long term के लिए खरिदारी करने के बार में सोच सकते हैं पिछले कुछ समय में stock में जिस प्रकार से हमें घिरावट देखने को मिली है 22 के level से continuously नीचे आया है कितने दिन हो चुके हैं यहाँ पर एक green candle भी देखने को नहीं मिली है तो मैं personally expect यह कर रहा हूं कि थोड़ा बहुत बीच में bounce देखने को मिल सकता है थोड़ी बहुत recovery देखने को मिल सकती है लेकिन उसका मतलब यह नहीं है कि stock यह trend बदल गया है trend bullish होने के लिए यह trend line तूटना भी काफी जादा जरूरी हो चुका है अगर यह trend line तूट जाता है तो हम मान सकते हैं कि यह stock अभी bullish हो चुका है trend भी bullish होता हुआ नजर आया है लेकिन stock का फिलाल sentiment देखते हुए market का sentiment देखते हुए यह नहीं लगता है कि जल्दी आपको trend bullish होता हुआ नजर आएगा एक बार तो stock आपको 1500 के level पे मिल सकता है ऐसा मेरा मानना है जहाँ पर अमारे लिए एक अच्छी opportunity बन सकती है और यहाँ पर exit करने का भी मेरे हिसाब से time निकल गया है भले ही आप यहाँ पर stop loss रख सकते थे लेकिन अभी आपके पास ज्यादा यहाँ पर space दिखाई नहीं पड़ती है फिर भी अगर आप stop loss लेना चाहता है अच्छी बात है आप यहाँ पर stop loss लेकर निकलने के बारे में सोच सकते हैं लेकिन मेरा personally मानना है कि यहाँ पर stop loss के लिए अल्यड़ी थोड़ा late तो होई चुका है फिर भी लेना चाहिए तो आप यहाँ पर अल्यड़ी stop loss हीट हो चुका है exit करने के बारे में सोच सकते हैं अगर आप एक long term के investor है अगर आपका vision है कि भाई 5 साल 7 साल के लिए hold करना है तो कोई problem नहीं है लेकिन अगर आपने लिया ही trading purpose के लिए था कि भाई मुझे इतने percentage चाहिए 10-15% profit मिलेगा मैं निकल जाऊंगा trading perspective से swing trade, positional trade के लिए लिया था तो stop loss लेना ज़रूरी हो जाता है positive के बार में बात करें तो fundamentals company के अच्छा है shareholding पर काफी अच्छा है, growth भी काफी अच्छी है और expansion भी कर रहा है paint industry में enter भी हो रहा है, DIS का stake भी बढ़ता हुआ नजर आता है negative उसके बार में बात करें तो technicals weak चल रहा है, FII का stake नीचे जा रहा है most of the analyst bearish दिखाई पड़ता है और valuation तो काफी ज़दा premium है तो ऐसे situation में करना क्या चाहिए, short term और mid term के लिए weak है, avoid करना चाहिए long term के लिए आप खरीच सकता है, बहतर valuation भी मिलेगा approximately 1400-1500 तो एक अच्छा price रहेगा जहां पराप enter कर सकता है I hope आपको यह वीडियो पसंद आता है, आपकी investment और trading decision में आपको यह मदद करता है Thank you, stay happy, happy investing